अजगेवी बंदा हूँ, मैं संदेशी हूँ, मैं सत लोक से आया, ये उतर दिया। और कहा, गेवी आया गेव से जितनी आत्माएं हैं, वे सारी कुशी गेवी लोक से सत लोक से आयी हुई है। और गेव के रष्टे चलते आयी हैं, यहां आकर के ये शुद आत्माओं ने काल भगवान के देश में आकर के बूरी लक्त, जिसे एव कहते हैं, वो धारन कर ली, इसलिए सारी आत्माएं काल के जाल में फस गए है। और जो जो आत्मा अमर लोक जाती हैं, उन्हें एब तो छोड़ना ही पड़ता हैं, उन्हें अपनी गलती का सुधार करना पड़ता हैं, और गलती के, अपने मन की गलती हटाये विना, कोई उस देश ने जान ही सकता है। अब आप कहते हैं कि आप रहा जब रहा ने कोई एक ही एक कहाया, ये जो चेतन है, उस सत्पुरुष का अंस है, और सत्पुरुष जो आप धनी स्वैम वहां रहे, कोई दूसरा साथ में नहीं था, अमर लोग की रचना सबसबत से, एक ही वचन से कर ली, फिर वहां से अनेक होने की भावना जागरत हुई, तब उस सत्पुरुष ब्रम के सोड़ा सुत उत्पन हुए, और सोड़ा सुतों के साथ पुरुष अमर लोग में अलग-अलग लीप अपने पुत्रों को देकर, अपने अंसों को देकर, अमर लोग में विराज़मान रहे, फिर जात वरण कुल रूप नहीं रेखा, जिन ये रहा चलाया, तो ये सारी आत्माओं की कोई अलग-अलग जाती नहीं, सब एक ही आत्मा है, और काल के देश में, काल ने, यानि जब मन सात हुआ आत्मा के, तब अनेक वरण भेश में की मान्यता, इस जीवात्मा को ने धारन कर ले, इस कारण ये सारी जीवात्माओं, इस फैलाये, मन के फैलाये जाल में फस गए, तीन गुणों के चकर में फस गए, यही बात है, पांस्तत्व गुण तीनों नहीं सो वो देश कहाया, मेरे अमर लोक में न पांस्तत्व का सरीर है, न पचीश परकरती है, न तीनों गुण है, क्योंकि वा मन है नहीं, तो इतन का पसारा कैसे होगा, सत्सार, बरंपुरी से इच्छा उल्टी, निर्पुण नाम धराया, बरंपुरी से सुत निरंजन की इच्छा उल्टी, जागरत प्रवी, के मैं भी एक से अनेक हो जाओं, तब आध्या शक्ति अष्टांगी देवी दुर्गा माता को जनम दिया, और अष्टांगी देवी दुर्गा इच्छा रूपी, इच्छा जो है, वो मन रूपी निरंजन का साथ किया, और उशी निर्गुण निरंजन से फिर ब्रमा विश्णु मेश की उत्पती हुई, और बर्मा विश्णु मेश से रिशी मुनियों की उत्पती हुई, और रिशी मुनियों से अनेक बेश बेश और शारी जंता की उत्पती हुई, जातिवाद विज़ और राजाओं ने इस्तापित किये और ये इश्वर के बनाएवे नहीं है सटदर्शन का बंद छुड़ाया और जब मैं आया तो क्या काम किया मैंने वोई बता देता हूँ कभीर साब कहते है है दोरकनाजी जब मैं इस अंसार में आया तो सटदर्शन का बंद छुड़ाया इबराहीम को चेताया जो एक इबराहीम नाम की सुल्तान बुखारा के बास्सा थे बुखारा देश अलग था जिसमें साहेब आये थे बलक बुखारा के सुल्तान इबराहीम जिसको मैं चवद्यवार प्रगट होकर के उसको सादू बनाया थे चेताया उशने संसार के जितने भी सटदर्शन है उन सब को बंदी बना दिया था और हातों में गट्कियां दे दी थी दे शर्दर्शन सन्यासी जो भी सादू शंत सिद्मात्मा थे उसके आतताई सभाव से दुखी हुए थे तब मैं वहाँ जाकरके इबराहिम को चेताया चवदेवार परचा दिया तिर इबराहिम मेरा सिश्य बना और सुल्तान इबराहिम 16,000 राणियों का त्याक किया इस सोडा हजार आणियों, अठारा हजार गोडा और कोटिन कोट वीरा मोती के खजानों को त्याकर वो सादू बन बने तो जो इब्राहिम सुल्तान था उसको मैंने अपना सुष्य बनाया कहे कभीर सुनो जति गोरक जिन डूंडातिन पाया गोरक जिन आपकेवल हिंदूों को चेताते हैं मैंने हिंदू, मुशलीम सब संसार को चेताने का ठेका ले रखा है अगर आपको भी मुपति करानी है तो मेरी सलिण में आजाओ गोरक जिन आगे प्रसन करते हैं कि कभीर साहेब आपकी उमर कितनी है चलो इस प्रस्ण का जवाब के लिए भजन की तयारी है चलो इस प्रस्ण का जवाब के लिए भान की तयारी है